हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं दीपक और आप देख रहे हो dipak shelar यूट्यूब चैनल को। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को HDFC Bank के credit card के ट्रांजैक्शन को मैनेज करना सिखाऊंगा। मतलब कि credit card के ट्रांजैक्शन को आप ऑन ऑफ करना है, आपको ओनली ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को ऑफ करना है, या फिर डोमेस्टिक यूजेस ऑन ऑफ करने है, या फिर इंटरनेशनल यूजेस ऑन ऑफ करने, आपको ATM withdrawal on off करना है, ये सारे काम आप अपने मोबाइल की मदद से कर सकते हो। दोस्तों वैसे तो दिखाना चाहता तो मैं आप लोगों को लैपटॉप स्क्रीन के थ्रू भी दिखा सकता था, बट यहाँ पे 90% लोगों के पास लैपटॉप या डेस्कटॉप की सुविधा उपलब्ध नहीं है, तो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को मोबाइल में करके दिखाऊंगा। आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये सारी चीज़ें अगर बाकी बैंक के बारे में बात कही जाए तो एप्लीकेशन की मदद से ईजिली कंट्रोल हो जाती है, बट ये HDFC Bank में आप लोगों को यहाँ पे वेबसाइट के थ्रू करना पड़ता है। तो इसके लिए हमें चलना पड़ेगा HDFC Bank की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो इसके लिए हम चलेंगे गूगल क्रोम ब्राउज़र में। मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप गूगल क्रोम ब्राउज़र का यूज़ कीजिए। नॉर्मली आप लोगों को यहाँ पे लिखना है HDFC Bank, HDFC Bank net banking और सर्च कर लेना है। तो हमने यहाँ पे सर्च कर लिया HDFC Bank net banking official page. यहाँ पे ध्यान दीजिए, HDFC Bank का फर्स्ट में आ जाता है। इसको हमें ओपन करना है। पेज को हम फिलहाल के लिए ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। अगर आप लोगों को डेस्कटॉप साइज में इसे कन्वर्ट करना होगा तो ऊपर में आप लोगों को यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना पड़ेगा। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद डेस्कटॉप साइट वाला जो ऑप्शन मिलता है इस पर टैप करना पड़ेगा। इस पर टैप करोगे तो एक्यूरेट जिस तरह से डेस्कटॉप पे खुलता है उसी तरह से यहाँ पे खुल जाएगा। या फिर अब यहाँ पे करोगे सिंपली वापस से सर्च करके दिखाता हूँ, HDFC Bank net banking यहाँ पे सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे HDFC Bank का जो ऑफिशियल है यहाँ पे पर्सनल बैंकिंग वाला पेज है, इस पर आप क्लिक कर सकते हो। इस पर क्लिक करके भी आप यहाँ पे पहुँच सकते हो। बट ध्यान दीजिए ऊपर में domain H D F C bank dot com ही होना चाहिए, आप कहीं भटक के किसी और वेबसाइट पे ना चले जाइए। तो यहाँ पे जाने के बाद आप लोगों को बताना चाहूँगा, सिंपली ऊपर की साइड में आप लोगों को लॉगिन वाला यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा। ऊपर के साइड में जो लॉगिन वाला ऑप्शन है इस पर टैप करना पड़ेगा। इस पर टैप करने के बाद यहाँ पे नेट बैंकिंग लॉगिन पे हमें क्लिक करके यहाँ पे लॉगिन पे टैप करना पड़ेगा। लॉगिन पे टैप करने के बाद नॉर्मली हम यहाँ पे कंटिन्यू कर लेते। कंटिन्यू करने के बाद हमें यहाँ पे अपना यूज़र आईडी और यहाँ पे पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा और एक कैप्चा फिलअप करके इसे कंटिन्यू करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम हमारा यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए यूज़र आईडी और पासवर्ड मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं करूँगा या फिर आप लोगों को शो नहीं करूँगा। तो चलिए हम कंटिन्यू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ पे HDFC Bank का नेट बैंकिंग यहाँ पे लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद आप लोगों को ऊपर में एक कार्ड वाला ऑप्शन दिखता है। तो सिंपली यहाँ पे कार्ड वाले ऑप्शन पे आपको टैप करना है। कार्ड वाले ऑप्शन पे टैप करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को बताना चाहूँगा, यहाँ पे एक रिक्वेस्ट करके एक टैब है।
यहाँ पे जो नीचे में रिक्वेस्ट वाला टैब है आप लोगों को इस पे टैप करना है। रिक्वेस्ट वाले टैब पे ओपन करोगे तो आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा set card controls and uses limit वाला। तो आप लोगों को सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा आपका यहाँ पे debit card credit card select करने का। तो यहाँ पे आप लोगों को सिंपली टैप करना है। यहाँ पे टैप करने के बाद आपको आपका कार्ड सिलेक्ट करना है। कार्ड सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू जैसे ही करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे दिख जाएगा यहाँ पे डेली, यहाँ पे डोमेस्टिक लिमिट कितना है हमारा और डेली इंटरनेशनल लिमिट कितना है। तो आप लोगों को सिंपली क्या करना है, इसे ही कंटिन्यू कर लेना है। तो इसे हम जैसे कंटिन्यू करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे पूरी डिटेल्स यहाँ पे खुल के आ जाएगी। यहाँ पे डेली हमारा एटीएम लिमिट कितना है, साथ ही साथ हमारा डेली ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का लिमिट कितना है, मर्चेंट ट्रांजैक्शन का लिमिट कितना है, या फिर इंटरनेशनल लिमिट हमारा जितना जो कुछ है वो सारी डिटेल्स हमारे सामने शो हो जाएगी। तो सिंपली हमें नीचे कंटिन्यू वाला जो बटन है इस पर टैप करना है। कंटिन्यू वाले बटन पर टैप करने के बाद यहाँ पे हमारे सामने ये सारी डिटेल्स खुल के आ जाएगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो thank you your limit has been set करके यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है। तो हमें सिंपली इस पर टैप करना है, ट्रांजैक्शन लिमिट पे हमें इसे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे हमने सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद हमें कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाते हैं। यहाँ पे डेली डोमेस्टिक लिमिट और इंटरनेशनल लिमिट। हमें जो लिमिट में यहाँ पे मॉडिफाई करना है उस पर हमें क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे डोमेस्टिक लिमिट वाला जो ऑप्शन है इस पर टैप करूँगा। डोमेस्टिक लिमिट वाले ऑप्शन पे टैप करने के बाद मैं आप लोगों को यहाँ पे जूम करके दिखाऊंगा। यहाँ पे ऑप्शन आते एटीएम यूसेज हमें ऑन करने हैं तो यहाँ पे ऑन है, हम इसे ऑफ करना चाहते हैं तो ऑफ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे मर्चेंट आउटलेट ट्रांजैक्शन हमारे ऑन है, अगर हमें ऑफ करना है तो ऑफ कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऑनलाइन यूसेज हमारे ऑन है, अगर इसे ऑफ करना है तो ऑफ कर सकते हो, ऑन करना है तो ऑन कर सकते हो। इसका लिमिट सेट करना है तो लिमिट सेट कर सकते हो। तो फिलहाल ऑफ पे क्लिक कर लिया। साथ ही साथ यहाँ पे देख देख सकते हो कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन हमारे ऑफ है, उसे ऑन करना है तो ऑन कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे हमारे ऑप्शन आ जाते हैं कॉन्टैक्टलेस यूसेज का लिमिट अगर हमें सेट करना है तो वो भी हम सेट कर सकते हैं। फिलहाल मैंने सारे ट्रांजैक्शन यहाँ पे ऑफ कर लिए। मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए सारे वो ट्रांजैक्शन आप ऑफ करके रखिए और उसके बाद सिंपली आप कंटिन्यू कर सकते हो। कंटिन्यू करते ये सारे चेंजेस सेव हो जाएंगे। यहाँ पे आप लोगों को डेली इंटरनेशनल लिमिट के तौर पे यहाँ पे सारी डिटेल्स शो हो जाएगी। जो कुछ हमने मॉडिफिकेशन किया है उसकी सारी डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगी। और सिंपली हम कंटिन्यू करेंगे तो कंटिन्यू करने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे सा, सारी डिटेल्स आपको डिटेल्स में दिखा दिए। और यहाँ पे आपको ऊपर में एक मैसेज आ रहा है, set card limit as successfully, thank you, your new daily debit card usage limit will be set हो गई। तो यहाँ पे हमारे पास जो हमने लिमिट सेट की थी वो सिंपली नॉर्मली सेट हो चुकी है। जो हमने चेंजेस किए थे वो चेंजेस हो गए। अगर हमको फिर से अगर इसको कुछ मॉडिफाई करना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे कार्ड लिमिट वाले ऑप्शन पे।
यहाँ पे सिंपली फिर से कार्ड सिलेक्ट करेंगे, फिर से कार्ड सिलेक्ट करेंगे, कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे डोमेस्टिक लिमिट पे क्लिक करेंगे, जो कुछ ऑफ है उसे हम ऑन करते जाएंगे और सिंपली उसे सेव कर सकते हैं। तो इसी तरह से आप मॉडिफिकेशन कर सकते हो अपने कार्ड के लिमिट में। तो इसी तरह से आप अपने डेबिट कार्ड को, अपने क्रेडिट कार्ड के लिमिट को आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हो। तो यहाँ पे सिंपली हमने यहाँ पे कार्ड पे क्लिक किया था फर्स्ट टाइम, मैं आप लोगों को फिर से जाके दिखाता हूँ। कार्ड पे हमने क्लिक किया था तो कार्ड पे हमें दो ऑप्शन आए थे। सबसे पहले तो credit card, debit card select करने, तो हमने यहाँ पे डेबिट कार्ड सिलेक्ट किया था। वहाँ पे आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड जो कुछ सिलेक्ट करोगे उस हिसाब से उसके लिमिट को आप मैनेज कर पाओगे। बस दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। तो ऐसे वीडियोज़ पाने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा और आगे आने वाले बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना पड़ेगा। बस आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।